इस आदमी ने खुद को एक डॉग में बदल दिया है पर कैसे तो इसका नाम है टोको जो की जापान से है जिसने खुद पर 15,000 डॉलर यानी 12,000,000 से जादा रुपए खर्च किया है और एक human size डॉग के कॉस्ट्यूम को order किया है इसके साथी टोको ने खुद को एक डॉग की ट्रेन किया है जब टोको को इस बारे में पूचा गया तो उन्होंने कहा कि यह उनकी बचपन की इच्छा थी कि वह बड़े होकर एक डॉग बने वैसे इस डॉग के कॉस्ट्यूम को बनाने में 40 दिन से जादा का समय लगा और जब टोको घर पे अकेले रहते है तो एक लैक्स करते हैं वैसे आपको यह बीवियर कैसे लागा हमें कमेंट करके बताएं और इसी तरह की और भी जादा इंटरसेट वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें